बात चाहे सुबह की चाय की हो या शाम की थकान के बाद की चाय की हम सब को चाही होते हैं एक ऐसी रिफ्रेशिंग चाय जो हमारे पूरे दिन के थकान को न चुटकियों में गायब करते हैं तो मैं आज आप लोगों के लाई हूँ बहुत ही रिफ्रेशिंग चाय के मसाला की जो आपके माइन को तो रिफ्रेश करेगी ही आपके पूरे दिन की थकान जो होगी उसको भी ये गायब करतेगी बहुत तेश्टी मसाला की रैश्पी है ये तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इसके लिए ना मैंने यहां पर एक चमच ले जा है इसे से मैं यहां पर पूरी म लाइचे लिया है इसको एफ को चोर्पर कि डाले टॉल टोल लिखिए इसके बास ने बड़ा चमच लांग ये जो साथे माइन को पूरा ने बहुत पेड़ा टेश्टर आते है अगर आप ठंडियों के लिए मसाले बना रहे हैं चाई के लिए तो आप यहां पर काले मिश्की जो कौंट्री थोड़ा बढ़ा देजी सॉंफ की कौंट्री आप थोड़ा कम भी कर सकते हैं आप कौंट्री तो इतने हैं और आउट को लितना है और दो डाल देजिक अपको लोना ची स्टिक्स को कौंट्री आप यहां पर ऋपर दाल तो देसकते हैं इस से जादा आपको मसाले लेने की जौद्विए बिलकुल पॉफ्एट मेंजरमेंट चाई के मसाले के लिए लिए अब आपको ना हलका असा पैन को गरम कर लेना है पैन हलका गरम होने के बाद आपको डालना है लॉंग काले मिच और यहां पर डाल दाना है आपको छोटी लैची पहले आप इने तीनों मसालों को भून लो फ्लेम पर इससे कहोगा ना मसाले जलेंगे भी नहीं और जो इनकी जो फ्लेवर और न्यूट्रिंट है वो सब इसमें रहेगा तो आपको इसे लो फ्लेम पर अच्छी तरह से भून लेना है जब तक हलकी सी खुश्बून आ जाए अब यहां पर आपको जो बाकी बची हो मसाले हैं इन सब को भी यहां पर डाल देना है और इसको भी आपको फ्लेम पर भूनना है एक से दो मिनट के लिए इतने में मसाले आपके बहुत अच्छे से भून जाएंगे आपको जलाना नहीं है बस हलकी से खुश्बू आ जाएंची जब मसाले को भून के किसी भी चीज में जूश करते है ना उस सबजी हो चाहें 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 इनका ज इसे बीस मिनट के छोड़ा था इतने में जो मसाला है ना बहुत अच्छे थंडा होगे बहुत जाड़ टाइम लगता है इसको थंडा होने में जब यह थंडा हो जाए तब आप इसे पीसिए नहीं तो बहुत फाइन पाउडर आप नहीं बना पाएंगे आपको डाला है य इसलिए मैं दो चमच यूज गया है अगर थंडियों के लब बना रहे ना तो आप यहां पर एक चमच और बढ़ा सकते हैं तो जो अध्रक होता है ना वह गरम घीत देता है इसलिए मैंने आपर कम यूज गया है अब मैं यहां पर डाली हूँ एक चमच मिसरी इसे जो हमार इसलिए वह भी बढ़ जाएगी और जो इसकी खुश्बू है ना वह बहुत दिनों तक बरकरार है तो इसलिए आप एरटाइट कंटेनर में ही से स्टोर करें तो चलिए बहुत तेस्टी चाय बना लेते हैं इस मसाले के साथ आपको यहां पर ले ले लेना है पानी पानी मे यहां पर डाल लिए दो चमच चीनी जो कि हलकी चाय के लिए बिल्कु पॉफेक्ट है अगर आपको मीठा ज्यादा पसंदे तो आप इसकी कौंटरी बढ़ा सकते हैं और आपको इस अच्छी से बॉइल कर लेना है देखिए यहां पर अच्छी बॉइल आ गई है तो मैं इ आप एक पाद जरूर बना कर देखिए और अगर आपको हमारी चाई-मसाला रेस्पी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू बब बाई